अपने बेटे के बिना ढाई साल का बच्चा उसकी बिना होना तो उसकी गर्दन पर पैर रख दिया, उसे मारने की कोशिश करी।
बेटे को।
खाने को देते थे, रोटी खाने को बैठती थी तो इतनी रोटी खाएगी सिर्फ एक रोटी खाने देते थे। सब्जी करने को बैठती थी तो ननद सास खड़ी हो जाती थी कि कढ़ाई कमरे में बंद करके रखना चाहते हैं बिल्कुल, किसी से बोलना पसंद ना, किसी से चालना पसंद ना, बात करवाना पसंद, अपने घर वालों को छोड़ो, मैं घर वालों को भी छोड़ने के लिए तैयार हूँ। उन पर परसों मैं इतनी बुरी तरीके से पीटा, मेरा गला घोट रहे, फांसी लगा रहे, मेरे चचे ससुर के लड़के का फ़ोन मिल गया, उन्होंने दो मिनट के लिए फ़ोन लिया मैंने, जब अपने भाई को फ़ोन करा, जब मेरा भाई लेकर आया।
हाँ दोस्तों, मैं आपको आए दिन बेटियों के बारे में कुछ ना कुछ खबर दिखाता रहता हूँ। आज एक बेटी मेरे ऑफिस पर पहुंची हुई है, उसकी दास्तान सुनोगे तो शायद आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। जब उसकी शादी हुई थी उस दौरान उसका वजन था बासठ किलो, बेहद खूबसूरत थी, बड़ी हसीन थी, मगर अब महज शादी के चार साल के बाद में उसका वज़न बयालीस किलो रह गया और जो हाथ पैर हैं साठ साल की बुढ़िया जैसे उसके हो चुके हैं। मैं वो सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा और सारी बात उस बिटिया की ज़ुबानी आपको सुनाऊंगा कि आखिर उसके साथ में ऐसा क्यों हुआ। ज़्यादातर जो बेटियां हैं या तो उनको मार दिया जाता है या फिर उनको इतना टॉर्चर किया जाता है कि वो अपनी जीवन लीला खुद समाप्त कर लेती है। आज इस वक्त मैं अपने ऑफिस में मौजूद हूं और जो बिटिया है हमारे ऑफिस में अपना दुखड़ा रोने के लिए पहुंची है और आए दिन इस तरह की जो पीड़िता है या पीड़ित है वो मेरे पास आके अपना दुखड़ा रोते हैं। बिटिया से बातचीत करूंगा कि आखिर जो उसका वज़न है एक साथ इतनी तेज़ी से क्यों गया और जो उसके हाथ पैर हैं, सबसे पहले मैं शुरुआत उसके हाथ पैरों से करूंगा। दिखाओ थोड़ा सा, ये कैल्शियम ख़त्म हो चुका है लगभग, ये देखिए, दिखाओ ऐसे, इसको पलटो, अरे ये देखो हाथ। उम्र है बाईस साल, इस बिटिया की उम्र महज अभी बाईस साल है और यानी जब ये अट्ठारह साल की थी जब इसकी शादी जो है हुई थी। क्या नाम है आपका?
फरहाना।
फरहाना।
जी।
कहाँ के रहने वाले हैं?
जहरा बुलंदशहर के पास।
जहरा।
जहरा।
शादी कहाँ हुई?
शिवाल खास मेरठ के पास।
किसके साथ?
नॉलेज के साथ।
रिश्ता रहा था बहुत दिन तक या ऐसी शादी हुई थी?
एक साल रिश्ता रहा।
बातचीत हुई थी कभी फोन पर हस्बैंड से?
जी, बात करते थे।
शादी से पहले?
जी, ससुराल वालों का आता था, उन्हों का भी आता था।
तो हम्म, कैसी बातें हुआ करती थी?
ठीक ठाक बातें वो करती थी।
हस्बैंड कैसे सपने दिखाता था? बता बता। फोन पे अच्छी अच्छी बात करता होगा ना?
हाँ, अच्छी अच्छी बात करते, झूठे बात बताते, ऐसा करेंगे ऐसा करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
क्या क्या बताती थी?
खुश रखूंगा, किसी चीज़ की कमी ना आन दूँ, आन देना का हूँ, किसी चीज किसी चीज़ की परेशानी ना आन देना हूँ, कुछ डिमांड ना है, खाली मुझे तू ही चाहिए बस।
जोर से बोलो थोड़ा। हाँ, अब क्या डिमांड है?
अब ये नहीं है, वे नहीं है, दो एक दो एक महीने सही रखा, सारा सामान दिया घर वालों ने, बाइक दी, दो लाख रुपया दिया, अब मुझे दस लाख रुपया चाहिए।
क्या बताओ, नाम बताओ।
सास बोलती है दस लाख रुपया चाहिए, मेरे बेटे का नसीब फूट गया, बुलेट गाड़ी चाहिए, जब रखेंगे हम रखने के नहीं हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा एक बात बताओ फरहाना, फरहाना नाम है ना?
ज़्यादातर जो अ, केस होते हैं झूठे भी होते हैं। इन चीज़ों को जाके झूठ बोल देते हैं कि ज़रा सा परेशान किया अ, ल- अ, लड़के वालों ने मारपीट कर दी या जो है कुछ वैसी बात होगी, झगड़ा वगड़ा होता है अक्सर जो है। तो झूठे केस में कि भाई हमसे दहेज मांगा जा रहा है, हमसे बेटियां जो हैं लड़, लड़कियों के घर वाले जो उसको सिखा देते हैं, ऐसा तो कुछ नहीं है कि तुम्हारा घर बिगाड़वाने का मामला चल रहा हो। और
जी नहीं, मेरी शादी हुई थी, सब मेरे माँ बापों ने बढ़िया दिया था। फिर सब मेरी सास नंदों ने ठोकर मारी, ये क्या दिया, कुछ भी नहीं है, ये नोकल सामान है, ये लिफाफा है, वे है, सब ने ठोकर मारी थी।
हम्म, अच्छा, ठोकर मार मार के कह रहे थे कि लिफाफा दे दी।
जी। हाँ जी। अब तक सारा सामान तोड़ फोड़ रखा से, अभी फ्रिज भी सारा बेकार कर रखा, मैंने कुछ भी नहीं की।
हाँ, फिर? हम्म,
फिर ये बोलते हैं ये नोकल सामान है और होवे, दस लाख रुपए होवे, बुलेट होवे।
हम्म। ये टॉर्चर करते रहते थे तुम्हें, मगर तुम सहन करती रही है, घर पे बताया भी था तुमने?
बताया था, लेकिन सोचा कि सुधर जाएंगे, सुधर। इन्होंने घर वालों ने बहुत दिया, कब तक दे, मैं गरीब है।
हम्म, पापा क्या करते हैं?
पापा खेती बाड़ी करते हैं, मजदूर है।
खेती बाड़ी। खेती बाड़ी में मजदूरी करते हैं।
हाँ।
हाँ, भाई कितने हैं आपके?
पाँच।
पांच भाई। बहन कितनी है आप?
दो।
दो बहन। शादी होगी दोनों की?
जी नहीं, मैं ही हूँ बड़ी, मेरे से छोटी है मेरी बहन।
हम्म, भाई मजदूरी वगैरह ये भी मजदूरी करते होंगे?
भाई ये है बड़े मेरे से, चार, दो बड़े हैं, तीन छोटे हैं, छोटे छोटे, एक तो इतना बड़ा छोटा सा।
हाँ, बाकी छोटे हैं? हम्म। अब ये क्या डिमांड कर रहे हैं? अब कितना समय आपको अपने जो है पीहर में हो चुका है?
ये गांजा गांजा पीते हैं, नशा करते हैं, बहुत बुरा सलूक करते हैं मेरे साथ।
अच्छा,
जी नहीं, सा, सास ना सास बचाती, ना नंद ना ससुर, कोई भी नहीं बचाते।
तो गांजा अभी पीने को लगा या पहले से गांजा पीने?
मुझे पता नहीं थी, अब थोड़ा थोड़ा करके पता चली है कि ये नशा करते हैं।
एक साल तक रिश्ता रहा, कैसी बात कर रही हो?
वजह
एक साल तक रिश्ता रहता है, रिश्ता रहने के बाद में आपकी बात भी होती होंगी, दिन में भी रात में भी, सोना बाबू करके बात करते रहते हैं ना दिन और रात, तो एक दूसरे ये पता नहीं चल पाया कि नशा करता है एक साल में तुम्हें?
जी नहीं, नहीं
है? पता ही नहीं चला
ना, अब पता चला एक डेढ़ साल बाद
शादी के भी एक डेढ़ साल बाद या उसने नशा अब शुरू किया है करना?
बाद पता चला नशा करते हैं।
बताओ, सच बताओ।
पता नहीं पहले से करते हों, एक साल ये मुझे पता नहीं चला।
अच्छा, ये पता नहीं चला कि पहले से करें या अभी शुरू किया है।
जी।
हम्म।
अब बहुत ही ज़्यादा नशा करते हैं, यूं भी नहीं पता रहता कैसी मारपीट करा, कैसा हाल कर रहा।
तो अब तुम नशे की वजह से नहीं रह रही हो या डिमांड है उसकी वजह से?
ये रखने ही ना चाहते, यूं कह रहे हैं कि मैं रखने ही ना चाहता, जैसे मैं रखना चाहता हूँ, कमरे में बंद करके रखना चाहते हैं बिल्कुल। किसी से बोलना पसंद ना, किसी से चालना पसंद ना, बात करवाना पसंद, अपने घर वालों को छोड़ो, मैं घर वालों को भी छोड़ने के लिए तैयार हूँ, तुम तो ठीक ठाक रखो।
हम्म,
कमरे में से निकलती हूँ जब भी मारते हैं कि घर से निकल, यहाँ से कमरे में से, तू कमरे में से निकली क्यों?
हम्म।
पेशाब करने को जाती हूँ, बेटे को पानी देने जाती हूँ, बेटों को लड़की लैट्रिन करवाने जाती हूँ।
शक करता है तुम्हारे ऊपर?
शक करते हैं बहुत ज़्यादा।
हम्म।
किसके किस, क्या शक करते हैं? किसी के ऊपर कुछ आरोप लगाते हैं कि तू उससे बात करती है, उससे वो करती है?
जी नहीं, फ़ोन ही नहीं है उस घर में, लेकिन हाँ किसी के साथ कसर नहीं छोड़ते, उसके बहनों ही आ जाते हैं, मुझे कमरे में से नहीं निकलने देते, वरना कभी आगे पीछे निकल भी जाती हूँ, जैसे पानी आनी पिलाने के लिए, तू इसके साथ भाग जाई, तू इसके साथ ये कर लेगी, तू अच्छी ना है, अपने भैयों के साथ भी इल्ज़ाम लगाते हैं।
और? हाँ। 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 अरे ऐसा क्यों करते हैं?
पता नहीं क्यों करते हैं, कमरे में से निकलन भी ना देते, निकल जाती हूँ तनु यहाँ से निकल, तुझे मैं रखूँगा ना तुझे छोड़ूंगा, मारते हैं गला घूट घूट कर ऐसे धक्का दे दे कर सर पकड़ पकड़ कर चोट ऐसी मारते हैं कि किसी को दिखेगी भी ना, गुम चोट मारते हैं कि किसी को जख्म भी ना दिखने का।
मारपीट भी करते हैं? हम्म, कैसे? कहाँ कहाँ मारी? ऐसी कौन सी गुम चोट है जो मारी?
सर सर में मार रखी मेरे यहाँ पे, यहाँ पे और बाहों में, खबों में धक्का दे दे कर दीवार में।
हम्म। हाँ, ये जैसे बता रही है ना बिटिया, इस तरह की बातें ये कोई पहली बार बात सुनने के लिए आपको नहीं मिल रही है। ये बात आप अक्सर सुनते रहते होगे, अपनी बेटी हो या पड़ोस की बेटी हो या आस पड़ोस में कोई बेटी हो, ज़रूर सुनाई में आती होगी कि फला की बेटी के साथ इस तरह से वहाँ पे हो रहा है, उसके साथ मारपीट की जाती है, उससे दहेज मांगा जाता है, उसका जो मियाँ है, उसका हस्बैंड है, वो नशा करता है और नशा करने के बाद में उसके साथ मारपीट करता है। ये ज़्यादातर जो किस्से हैं आपको सुनने के लिए ज़रूर मिल जाते होंगे और जीवन की यही सच्चाई है जो साक्षात आपके सामने बेटी बयान दे रही है, जो बयान कर रही है वो एकदम सच है। क्योंकि हर तीसरे दिन बुलंदशहर के मैं जिला अस्पताल में आपको दिखाता भी रहता हूँ, पोस्टमार्टम हाउस पर जब मैं पहुँचता हूँ, ये तो केवल एक ज़िले की बात है, सारे ज़िलों में आप कहीं भी चले जाएं, हर एक पोस्टमार्टम पर हर दूसरे तीसरे दिन एक या दो बॉडी बेटियों की रखी रहती है। और ज़्यादातर बेटी वाले आरोप लगाते हैं कि इन्होंने हमारी बेटी को गला घोंट कर मार दिया, और जो बेटे वाले हैं वो कहते हैं कि वो खुद ख़त्म हो गए। मगर ऐसा होता क्यों है? आखिर वो वजह क्यों है कि बेटी चाहे मार दी गई या वो खुद मर गई, वजह जो है वो है दहेज। और शायद दहेज लोभी रिश्ता करने से पहले अगर ये बात पहले से तय हो जाए, और मैं तो एक बात कहना चाहूँगा बेटी वालों से, सभी से, सभी के सामने बेटियां हो जाए, कि रिश्ता करने से पहले ये ज़रूर पूछ ले सामने वाले से कि आपकी क्या डिमांड है। अगर वो डिमांड करता है तो वो आपके लायक नहीं है, और जो डिमांड नहीं करता वो आपके लायक है, क्योंकि हर बाप अपनी बेटी को कुछ ना कुछ तो देता ज़रूर है। क्या कहना चाहती बेटी?
रिश्ता होने से पहले कुछ भी डिमांड नहीं थी, सिर्फ यूँ कहते थे हम सिर्फ हमें लड़की पसंद है। मेरी सास आई थी मुझे देखने, उन्होंने घर कुनबे वाले आए, ससुर आए थे, उन्होंने भैया आए थे देखने के लिए, हमें नहीं है कुछ भी ज़रूरत, सिर्फ हमें लड़की चाहिए।
हाँ। अच्छा,
शादी के बाद हमें ये होता वे होता ये चाहिए, फिर बोला।
तो ये डिमांड बाद में कैसे बढ़ गई?
नशा करते हैं, इतना करते हैं कि नशा बहुत ज़्यादा किसके ज़रिए से रहूँ, वहाँ कमाने जा मैं ना कुछ करने जाते, यूँ ससुर यूँ कहते हैं मैं दूंगा खर्चा, मेरे मेरे ज़रिए से रुक, कैसे रुक जाऊँ मैं उस घर में।
परसों मेरे इतनी बुरी तरीके से पीटा, मेरा गला घोट रहे, फांसी लगा रहे, मेरे चचे ससुर के लड़के का फ़ोन मिल गया, उन्होंने दो मिनट के लिए फ़ोन लिया। मैंने जब अपने भाई को फ़ोन करा, जब मेरा भाई लेकर आया मुझे।
भाई से तो कुछ नहीं कहा?
भाई के सामने कुछ नहीं कहा, यूँ बोल दिया मैंने पीटे ही ना, मैंने कुछ कही है कहा ही ना।
अब अगर वो तुम्हें रखना चाहे तो क्या तुम रहना चाहती हो वहां?
जी रहना चाहती हूँ, बंदी बन के रहना ना चाहती, कमरे में बंद होकर रहना चाहती, खुली ज़िंदगी जीना चाहती हूँ, सबसे मिलजुल के चलना चाहती हूँ।
हम्म। हाँ, किस किस से मिलके?
जी सबसे अपने घर वालों से, अपने ससुराल ससुराल वालों से सबसे मिलजुल के चलना चाहती हूँ।
हाँ, मगर तुम्हें बंदिश बना के रखता है तुम्हारा पति?
जी बंदिश बना कर रखता, कमरे में बंद कर कर रखता, कमरे में से निकलने भी नहीं देते, ना दिन को ना रात को।
बंदिशों में रखता है, कमरे के अंदर बंद कर देता है और अब उसकी जो मर्जी ये है कि वो किसी से भी ना मिले, और अगर ऐसे नहीं रखा तो फिर कैसे करोगे?
वे रखने ही नहीं चाहते, मैं हर हाल में रहना चाहती हूँ, लेकिन वे रखने ही नहीं चाहते, वे तलाक की कहते हैं, छोड़ने की कहते हैं, मैं छोड़ दूंगा, मेरा कुछ नहीं बिगड़ता, मेरा मेरा कुछ तेरे घर बार ना बिगाड़ने का ना कुछ पुलिस बिगाड़ने की मेरा, मैं तुझे रखना ना चाहता।
तलाक के लिए कहते हैं। चलिए खैर, फिलहाल इनका केस जो है यहाँ थाने में दर्ज कर दिया गया है। अब देखते हैं आगे की इसमें कार्रवाई क्या होती है।